भी दबा दें ताकि हमारे नए वीडियो आपको लगातार मिलते रहें।
नमस्कार दोस्तों, dharam rahasya चैनल पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज एक बार फिर से दर्शकों के प्रश्न और उत्तर की श्रृंखला को लेकर आप लोगों के सामने उपस्थित हुआ हूं। आज हम लोग जिन प्रश्नों को लेने जा रहे हैं वो इस प्रकार से हैं। अष्ट चक्र भैरवी साधना के बाद विवाह किया जा सकता है या नहीं? गुरु मंत्र प्राप्त शिष्यों का नाम उजागर करें, गुरु मंत्र प्राप्त शिष्यों का एक समूह बनाएं और अगर कोई आपको श्राप देता है तो उससे कैसे बचे। ये कई दर्शकों ने अपने अपने स्तर पर ये प्रश्न पूछे थे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न जो पूछा गया है वो ये है कि मैंने अष्ट चक्र भैरवी साधना सभी लोगों के लिए उपलब्ध करवाई। अब ऐसी अवस्था में जब हम अष्ट चक्र भैरवी साधना को में उसे मित्र रूप में सिद्ध करते हैं तो उसके बाद हम किस प्रकार से विवाह कर पाएंगे। तो यहां पर जो समझने वाली आपकी बात है वह यह है कि आप जब किसी को मित्र रूप में स्वीकार करते हैं तो इसका मतलब यह नहीं होता कि आपने उससे विवाह कर लिया है या आपने उससे प्रेम संबंध स्थापित कर लिए हैं। मित्रता की अपनी एक मर्यादा होती है। आप मर्यादा लांघते हैं या नहीं लांघते हैं यह आप पर निर्भर करता है। अगर आपने मर्यादा लांघ ली है तो फिर आपको साधना को विसर्जित करना पड़ सकता है अगर आप विवाह कर रहे हैं। अगर आपने मर्यादा नहीं लांघी है तो आपको कोई आवश्यकता नहीं है, आप विवाह आराम से कर लीजिए और भैरवी आपकी मित्र बनी रहेगी बाद में भी। दूसरी बात यह है कि अगर आप भैरवी साधना करते हैं उसके बाद आप चाहें तो अपनी पत्नी को भी भैरवी स्वरूप मान करके उसे भी उसी की ऊर्जा का स्वरूप मानकर आगे भी साधनाएं कर सकते हैं। और ऐसी अवस्था में आपकी जो ऊर्जा है मंत्रित वो आपकी पत्नी में भी स्थापित होने लगती है। लेकिन वह अलग विधि है, उसके बारे में अगर आपको विवरण चाहिए तो मैं बाद में विस्तार से इसके बारे में बताऊंगा। लेकिन फिलहाल कोई समस्या नहीं है, आप भैरवी साधना कीजिए और उसके बाद आप विवाह भी कर सकते हैं और किसी के साथ प्रेम प्रसंग भी स्थापित कर सकते हैं। वो सारी चीजें की जा सकती हैं, उससे भैरवी साधना के ऊपर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। असल में भैरवी जो होती है वो स्वयं एक प्रकार से सहायिका शक्ति या यूं कहिए कि आपके पत्नी स्वरूपा शक्ति की रक्षक भी होती है। इसीलिए आप कभी आप जब दुर्गा सप्तशती में कवच पढ़ते हैं तो उसमें आता है भार्या रक्षतु भैरवी, अर्थात मेरी जो पत्नी है उसकी रक्षा भैरवी करे। इसलिए भैरवी को स्वतः ही प्रेमिका, पत्नी इत्यादि शक्ति के रूप में ज्यादातर संदर्भित किया जाता है।
इसलिए सहायिका शक्ति होने के कारण सदैव आपकी ये सहायता करती रहती है, इसलिए ऐसी कोई समस्या नहीं है। और इससे जुड़े जो भी गोपनीय प्रश्न हैं, जो साधक लोग हैं जो इसकी साधना करना चाहते हैं, वो मुझसे पूछ सकते हैं। बाकी मैंने सब कुछ लगभग बता ही दिया है। और अपनी रक्षा के लिए आपका गुरु मंत्र होना आवश्यक है, उसी से आप अपनी रक्षा करेंगे जब आप कभी ऐसी स्थिति में फंस जाते हैं जब भैरवी की माया बहुत ही अधिक प्रबल हो गई हो। अब एक प्रश्न साधकों ने पूछा है कि गुरु मंत्र प्राप्त शिष्यों का नाम उजागर कर दे ताकि हम लोगों को भी पता चल सके कि कितने अधिक शिष्य हो चुके हैं और कौन कौन हैं। तो चलिए मैं आपको बहुत सहजता से फटाफट इन लोगों के नाम बता देता हूं जिन्होंने मुझसे दीक्षा ली हुई है। नाम है आकाश मंगवाना, आकाश पाल, अभिषेक भारद्वाज, अभिषेक गुप्ता, अभिषेक कुमार सिंह, अभिषेक कुमार, अभिषेक सिन्हा, आदित्य बालन बलनधूत संगवार, नाम थोड़ा अलग है, अजय कुमार मौर्य, अजीत किसान, अक्षय गुप्ता, अक्षय गुप्ता, आलोक कुमार सिंह, अल्पेश भारत कुमार त्रिवेदी, अमित बौरसी, अमित कुमार सिंह, अमित पवार, अमोल दत्तात्रेय कारागिर, अमोल शेखर, आनंद मिश्रा, आनंद प्रदीप अग्रवाल, अनिकेत श्रीवास्तव, अनिल कुमार चौहान, अनिल कुमार आर पटेल, अनिल कुमार सोनीपत, अनिल कुमार अनीश राजेंद्र ठक्कर, अंजू कश्यप, अंकित कुमार, अर्जुन तुली, अरूप आचार्य, आर्यन दुबे, आशीष कुलावंत, अशोक कुमार गौतम, आशुतोष शरण सिंह, अश्विनी कुमार गौतम, आशा पी किसान, अतुल कुमार यादव, अतुल परिहार, बी जयकृष्णा, बादल कौशिक, बंधारा रुद्रेश मुकेश भाई, बप्पी बर्मन, भगवंतुला कृष्ण जगमोहन, भगवान सिंह रावल, Bankhodia Naresh, Bharat, Bhiva Narayan Palav, Bhupendra Kartak, Bibek Singh, Bimbadhara Panda, Bindi Jaiswar, Brijesh Kumar, Chandra Thapa, Chaudhary Sorabhai Amrit Bhai, Chinta Kiran Chaudhary, Chiranjeev Raut, Devvrat Hazra, Deepa Paul, Deepak Arora, Desai Lalaji Verma, Devendra Singh, Dharmesh Patel, Divya Jyoti Saikia, Digant N Chauhan, Dinesh Chandra Tiwari, Deepan Dibhar, Divya Thakur, Ephraim Kerketta, Gajendra Singh Saini, Ganesh Kumar Kashyap, Gopal Vishal, Gopesh Madharia, Govind Kumar, Govind Singh Ansal, Govind Kumar Sharma, Hardik Trivedi, Harminder Singh, Hema Bhatt, Hemlata Gandhadhar Vibhute, Heril Umashankar Seth, हे हेरिल हुमा उमेश कुमार सेठ, हिमांशु शेखर मेहर, इरैया बस्यापुर बीजापुर, ईश्वर रामचंद्र गुंडे, जगमोहन सिंह डंडवाल, जिग्नेश राजपूत, जितेंद्र करासल, जितेंद्र कुमार साहू, जितेंद्र कुमार शर्मा, जितेश शर्मा, Jatin C S, K Prabha, K Yatin Kumar, K Praveen Kumar, Kartik Sajwan, Kankan Jyoti Patgiri, Kapil Mewade, Karan Dev Singh, Kartik Raj, Krishna Joshi, Kriti Sahu, Kripa Chauhan, Layesh Boher, Lakshmi Yadav, Mahendra Singh, Mahendra Singh, Mamta Lakshmi, Mandar Dilip Shendkar, Manish Kumar Gupta, Manish Kumar Gupta द्वितीय, मनीष कुमार गुप्ता तृतीय, मनोज कुमार, मनोज कुमार दो, मासूम ड्राल, Mayank Vyas, Milind Kumar Jha, Monalisa Sahu, Moninder Singh, Munesh Narwariya, Nag Prasad, Naveen Bhukhar, Naina Vetti, Neelam Devi, Nitish Kumar, Neha Suryakant Bhosle, Nikhil Kumar, Nilesh Kage, Paramjeet Rathore, Paramveer Singh, Pramod Kumar Roorkee, Peru Mandal Vishal, Pintu Kumar Mathur, Piyush Mayank Singh, Pratibha Pratibha Gautam, Pratyush Negi, Pravesh Tambe, Preeti Sethi, Preeti Bhandari, Pritam Vasant Mane, Priyesh Chauhan, Prithvish Parmar, Purushottam Singare, Pushpa Tailor, R Rakesh Satkumar Diwakar, Rahul Dabhi, Rahul Devgani, Rahul Gupta, Rajiv Kumar, Rajiv Kumar Sinha, Rajiv Kumar, Rajesh, Rajesh Kumar Rawat, Rajiv Ranjan Vishwakarma, Rakesh Kumar Shukla, Rakesh Sarwari, Rakesh Soni, Ramesh Ingle, Ram Narayan Patwa, Ram Prasad Nag, रा राष्ट्रपुरम गंगा प्रसाद, राष्ट्रपुरा पुरम गंगा प्रसाद नाम बड़ा है, रतिकांत माझी, रवि अथोत्रा, रेखा सिंहराज, रोबी वंश, रोहन कुमार, रोहिणी मांडवी, रोहित कुमार पासवान, रोहित मराठी, रोहित मित्तल, रूपेश धोंडीराम जाधव, सचिन कुमार चौहान, सागर लंबाटे, सागर सिंह गोवा, सालिकराम प्रजापति, समरजीत साहू, समदीप कुमार पटेल, संदीप बाला, सारा राकेश, सरोज कुमार किसान, सरताज सिंह, सतीश महादेव राठौड़, सौरभ मंडिक महादिक, सौरभ शर्मा, सीमा देवी, सीमा ओंकार गायकवाड़, स्वेती हंसा, शिल्पा निवाते, शिरीन पटेल, शिवराम शिवम कल्पे कमलेश भट्ट, शिवम कमलेश भट्ट है, शिवम यादव, शिवम शिवानंद भट्ट, शोभित कुमार श्रीवास्तव, श्री प्रणब हजारिका, शुभम चवाकर चवारकर, शुभम किशोर चवारकर, शुभम सापर, श्वेता अग्रवाल, श्याम शर्मा, सीताराम झा रमन सीतारमन झा, स्नेहा हरीश चंद्र महाडिक, सुब्रमण्य हेजनोई, सुदर्शन मनोहर शंकरदास, सुधीर सिंह, सुदीप्ति सिंह, सुमोहन बासु, सुनील कुमार, सुनील शर्मा, सुनीता सतनाम रायपुरे, सूरज कालास्कर, सूरज सिंह, सुरेंद्र राजाराम वर्मा, सुरेश कुमार शर्मा, स्वा सवाईलाल, स्वप्निल जगन्नाथ पुजारे, श्वेता अग्रवाल, सईद जिशान खान, तपन कुमार राठौड़, तपस सेन, तरुण साहू, टीकाराम चंद्रा शर्मा, तुली जाराम राव, उमाशंकर चौहान, वेद यादव, विजय कुमार नौटियाल, विजय ठाकुर, विकास कुजूर, विकास कुमार स्वामी, विक्रम प्रजापति, विमल कुमार केवर्त, विनय चौधरी, विनय चौहान, विनय वर्मा, विपिन कुमार, विशाल टेलर, यश मंघानी, योगेश्वरी शरद दंडेवकर, अरुण कुमार सिंह, अवधेश कुमार, इशिप्ता महापात्रा, तरुण सिंह राठौर, दिनेश सिसोदिया, नवीन कुमार, पुष्पा घेला, प्रोलिप्ता महापात्रा, भानुराम साहू, रमेश कुमार, सत्यनारायण उपाध्याय और सृष्टि। इसके अलावा जिन लोगों ने अभी तक फार्म नहीं भेजे हैं कृपया वो भेज दें ताकि वो लिस्ट में शामिल हो सकें। और अगर किसी का नाम छूट गया है तो वो ईमेल के माध्यम से मुझे संपर्क करके फार्म भेज सकता है दोबारा से, ताकि मैं उनका नाम भी यहाँ पे शामिल कर लूँ।
और कोई व्यक्ति यहाँ पर छूट ना जाए। अब अगली बात लेते हैं कि गुरु मंत्र प्राप्त शिष्यों का एक समूह बनाना। तो देखिए, मैंने जो dharam rahasya मेंबरशिप के नाम से जो है एक पेड ग्रुप बना हुआ है यूट्यूब के माध्यम से, क्योंकि यूट्यूब वाले ही इसको चलाते हैं, तो यही सबसे अच्छा है। यह एक समूह है हमारे शिष्यों का और उनसे प्रत्यक्ष जुड़ने का। यहाँ पर आप अपने प्रश्न भी पूछ सकते हैं और मेरे सभी शिष्यों को मैं कहता हूं कि आप इसमें जरूर शामिल हो जाइए, सारे के सारे लोग, क्योंकि किसी और ग्रुप का कोई भरोसा नहीं है वो कब हट जाए। लेकिन क्योंकि मैं यूट्यूब पे ही काम करता हूं और इसीलिए यूट्यूब में ही अगर आप मेंबरशिप वीडियो ले, लेते हैं तो वहां पर सभी तरह की जानकारियां आपको उपलब्ध करा दी जाएंगी और सारे शिष्य आपस में वार्तालाप भी कर सकते हैं और उनकी समस्याओं को भी हल किया जाएगा। बाद में आप लोगों के लिए विशेष रूप से मैं प्रत्यक्ष भी आ जाऊंगा उस पर, क्योंकि सभी लोग जब जुड़े होंगे और सभी लोग जो मेंबरशिप लिए हुए होंगे तो आसानी से कोई भी वार्तालाप किया जा सकता है। इसके अलावा कोई परेशानी आ रही है, समस्या आ रही है साधना के दौरान, तो वहां पर आप पूछ सकते हैं और वहां पर लाइव वीडियो भी भविष्य में जरूर दिए जाएंगे। तो इसलिए जो dharam rahasya channel membership है उसको जरूर ले लीजिए और जितने भी शिष्य हैं वो जुड़ जाइए। इसके अलावा जो भी व्यक्ति जुड़ना चाहता है वो भी उसमें जुड़ सकता है। तो सबसे अच्छा जो मुझे समूह लगता है वो यही है। बाकी फेसबुक ग्रुप भी बना हुआ है, फेस और फेसबुक पेज भी बना हुआ है, लेकिन फेसबुक की नए नए टर्म एंड कंडीशन आते रहते हैं, चेंज करता रहता है, वो वेबसाइट को भी कभी कभी हटा देता है, तो इस वजह से पूरी तरह संकल्प वहां पे जो है जुड़ नहीं पाते हैं। लेकिन फिर भी बनाया हुआ है, वहां पे भी आप लोग जुड़ सकते हैं। लेकिन मैं जब जहां तक मैं देख के आया हूँ, इतने दिन काफी हो चुके हैं, पर कभी भी अच्छे से फेसबुक ने काम नहीं किया है जैसा काम जो है यूट्यूब करता है। इसलिए यूट्यूब में ही जो चैनल मेंबरशिप है उसी को आप लोग ज्वाइन कर लीजिए, वो कहीं ज़्यादा अच्छा है और वहाँ पर सभी लोग एक साथ जुड़े रहेंगे और आप लोग सीधे वार्तालाप भविष्य में अवश्य कर पाएंगे। फिलहाल इस समय मैं वहाँ पे सिद्ध कुंजिका स्त्रोत का रहस्य बता रहा हूँ, वहाँ पर आप लोग जुड़ करके। लेकिन कई लोगों को ये परेशानी आती है वहाँ पे जुड़ने में, तो मैं उसके संदर्भ में ये कहना चाहता हूँ कि आपका जो कार्ड होना चाहिए वो इंटरनेशनल डेबिट कार्ड जो इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन कर सके, और या फिर इंटरनेशनल क्रेडिट कार्ड होना चाहिए। उसको आप जोड़ेंगे तभी वो आसानी से जुड़ेगा, बाकी कार्ड जल्दी एक्सेप्ट नहीं करते हैं। इसके अलावा तीसरा तरीका एक ये भी होता है कि आप Google Play Store पे अपना अकाउंट बना लीजिए और वहां से भी आप चैनल मेंबरशिप जोड़ सकते हैं।
तो ये चीजें आपको तभी करनी पड़ेगी कि पहले आप बैंक में जाइए और वहां जो है इंटरनेशनल पेमेंट ऑप्शन क्लियर करने वाला ही डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड बनवा लीजिए। दूसरी बात, अब आखिरी सवाल आपने पूछा है कि अगर कोई आपको श्राप दे दे तो उससे कैसे बचे। तो देखिए, कोई भी व्यक्ति किसी को श्राप अगर देता है तो ये कोई इतना आसान नहीं है। बद्दुआ कोई किसी को दे और आप पे फलित हो जाए, फलित तभी होगी जब आपने कोई गलती की होगी। अगर आपने गलती नहीं की है तो निश्चित रूप से ईश्वर उस चीज को रोक देता है। दूसरी बात, अगर ऐसी स्थिति कभी हो जाती है तो फिर आपका जो गुरु मंत्र है उसका आपको ग्यारह हजार का अनुष्ठान लेकर के मंत्र जाप करते हुए, हवन करते हुए इसमें संकल्प लीजिए कि मैं हर प्रकार के श्राप से मुक्त हो जाऊं, तो आपके ऊपर किया गया कोई भी श्राप का प्रभाव सदैव के लिए नष्ट हो जाता है। बस इतना ध्यान रखिए कि पूरी जिंदगी फिर आप कोई पाप कर्म ना करें और ऐसा कोई गलत काम ना करें जिसकी वजह से आपको श्राप लग सकता हो या श्राप देने की स्थिति उत्पन्न हो जाए, क्योंकि जब तक कोई गलत, भयंकर गलत कर्म नहीं होता है तब तक कोई किसी को श्राप नहीं देता है। आप इस विधि से अपने आप को श्राप मुक्त कर सकते हैं। केवल आपको संकल्प लेते हुए कहना होगा कि मैं श्राप विमुक्ति के लिए ऐसा कर रहा हूं। और इस हवन को करने से पहले आप एक सौ आठ बार देवी अथर्व शीर्ष का भी पाठ अवश्य कर लें, ताकि हर प्रकार के पाप से आप पहले ही मुक्त हो जाएं। फिर रही बात श्राप की, तो इस हवन के बाद और इस जाप के बाद आप पूरी तरह से पाप से मुक्त हो जाएंगे और श्राप से भी पूरी तरह से आप मुक्त हो जाएंगे। तो ये थे आज के कुछ प्रश्न जो साधकों के द्वारा पूछे गए थे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को अगर चैनल पर नए हैं तो। आपका दिन मंगलमय हो। धन्यवाद।